Hello dear students, as usual I am Navanil Gaud from Tagore School Parbatsar. In this video we are going to study our fourth class EVS book. इस वीडियो में हम लोग अपनी फोर्थ क्लास की ईवीएस बुक को स्टडी करेंगे। As you can look on the screen, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, it is our EVS book. ये हमारी ईवीएस की बुक है of class fourth, fourth class की। Dear students, we are studying its first lesson. हम लोग पढ़ रहे हैं इसका first lesson. Its first lesson is our extended family, हमारा विस्तारित परिवार। विस्तारित का मतलब होता है फैला हुआ। एक तो हमारी फैमिली वो होती है जो घर में रहती है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो हमारे घर में नहीं रहते हैं, लेकिन फिर भी वो हमारे रिलेटिव्स होते हैं, संबंधी होते हैं, तो उसको एक्सटेंडेड फैमिली कहते हैं। इस लेसन में हम लोग कई टाइप की फैमिलीज के बारे में पढ़ रहे हैं। I have posted two videos of this lesson already. मैं पहले ही टू वीडियोज इस लेसन के बना चुका हूं। We have studied some part of lesson in previous videos. पिछले कुछ वीडियोज में हम इसके कुछ पार्ट्स पढ़ चुके हैं। And now it is our third part of this lesson. ये आज का जो वीडियो है वो इस लेसन का तीसरा वीडियो है, थर्ड पार्ट है। Dear students, I am putting a summary before you. मैं आपके सामने एक संक्षेप में समरी रख रहा हूं, यानी सारांश रख रहा हूं इस लेसन का जो हम पढ़ चुके हैं। Students who did not watch the previous videos, Jin students ने पहले के वीडियो नहीं देखे हैं, they should watch the previous videos first. पहले उनको प्रीवियस वीडियो देखने चाहिए, पुराने वीडियो देखने चाहिए, ताकि उनको पूरा लेसन अंडरस्टैंड हो सके, समझ में आ सके। I am putting a summary, मैं एक समरी आपके सामने रख रहा हूं। समरी मतलब सारांश, जो मुख्य मुख्य बातें हैं जो हम पढ़ चुके हैं इस लेसन की, वो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। Dear students, we are studied, हम लोग पढ़ चुके हैं कि मेनली टू टाइप्स की फैमिली होती है, दो प्रकार के परिवार होते हैं, न्यूक्लियर फैमिली और जॉइंट फैमिली। न्यूक्लियर फैमिली मतलब छोटा परिवार, जॉइंट फैमिली मीन्स बड़ा परिवार। एक होती है इमीडिएट फैमिली। इमीडिएट फैमिली वो फैमिली होती है जो हमारे घर में रहते हैं लोग, भले ही वो कोई भी हैं, जो भी हमारे घर में रहते हैं, भले ही वो अपने दूर के रिश्तेदार हैं या पास के रिश्तेदार हैं, कोई भी हैं, जो भी लोग हमारे हाउस में रहते हैं, हमारे होम में रहते हैं, वो हमारी इमीडिएट फैमिली कहलाती है। ये हम पढ़ चुके हैं।
और हम लोग ये भी पढ़ चुके हैं कि एक्सटेंडेड फैमिली क्या होती है। लेसन का नेम भी यही है, अवर एक्सटेंडेड फैमिली, हमारा विस्तारित परिवार। तो एक्सटेंडेड फैमिली के बारे में भी हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं। दो प्रकार की फैमिली, दो टाइप से रिलेटिव होते हैं, दो प्रकार के संबंधी होते हैं। एक तो पापा के रिश्तेदार होते हैं, एक मम्मी के रिश्तेदार होते हैं। पापा के जो रिश्तेदार होते हैं, जैसे अंकल है, grand father and grand mother है, यानी दादा दादी है, चाचा है, चचेरे भाई बहन है, अपनी आपकी बुआ है, ये सब पापा के रिलेटिव होते हैं। जो पापा के रिलेटिव होते हैं वो पैटर्नल रिलेटिव्स कहलाते हैं, यानी पैतृक संबंधी कहलाते हैं। पापा के जो रिलेटिव होते हैं वो पैटर्नल रिलेटिव्स कहलाते हैं। और मम्मी के जो रिलेटिव्स होते हैं, जैसे नाना नानी, मामा, मौसी, मौसी के बच्चे या मामा के बच्चे, ये जो मम्मी के मम्मी की तरफ के रिश्तेदार होते हैं उनको मैटरनल रिलेटिव्स कहते हैं। तो पैटर्नल रिलेटिव्स और मैटरनल रिलेटिव्स, ये सारे रिलेटिव्स मिलकर के हमारी एक्सटेंडेड फैमिली बनती है, यानी विस्तारित परिवार, यानी फैला हुआ परिवार। तो फैला हुआ जो परिवार होता है, जो एक्सटेंडेड फैमिली होती है, उसमें पैटर्नल रिलेटिव्स भी आते हैं और मैटरनल रिलेटिव्स भी आते हैं। फिर हमने पढ़ा था कि कैसे how our family structure changes over time, हमारी जो फैमिली का स्ट्रक्चर है, हमारी जो परिवार की बनावट है, वो कैसे टाइम के साथ साथ बदल गई है, बदलती है। तो हम लोग पढ़ चुके हैं कि हर बच्चा जो होता है वो पहले पैदा होता है, फिर बड़ा ग्रो करता है तो बड़ा होता है, फिर वो बूढ़ा होता है, ओल्ड ओल्ड एज में आ जाता है और फिर एक बार दुनिया से चला जाता है। ये जो इस तरह का जो ग्रोथ है किसी भी किसी भी बच्चे की जो वृद्धि होती है, बाद में वो बड़ा होता है, बूढ़ा होता है, ये लाइफ साइकिल कहलाती है, जीवन चक्र कहलाता है। हमारी फैमिली में कई लोग नए आते रहते हैं, जैसे कोई चाइल्ड बॉर्न होता है या बच्चा जन्म लेता है तो नया मेंबर हमारी फैमिली में ऐड हो जाता है। जब कोई शादी होकर के किसी की शादी हो जाती है किसी लड़की की, तो वो हमारी फैमिली से चली जाती है। ऐसे ही कई लड़कों की शादी होती है तो नया मेंबर बहू के रूप में हमारी फैमिली में आ जाता है। इस तरह से फैमिली में जो मेंबर्स होते हैं वो आते रहते हैं, कई लोग जाते भी रहते हैं। तो इस तरह से फैमिली का जो स्ट्रक्चर है, जो संरचना है फैमिली की, वो टाइम के अब ओवर टाइम यानी समय के साथ साथ चेंज होती रहती है। हम लोग पढ़ चुके हैं एडॉप्शन के बारे में भी, यानी गोद लेना। कुछ ऐसे जो जो ऐसे जो बच्चे होते हैं जो अपने मदर और फादर को खो चुके होते हैं, जो कि अपने मम्मी और पापा को खो चुके होते हैं, उनके मम्मी पापा या तो इस दुनिया में नहीं होते हैं या किसी कारण से वो मम्मी पापा के पास नहीं रहते हैं, उनको ऑर्फन चाइल्ड कहते हैं, अनाथ बच्चे कहते हैं। और कुछ ऐसे मम्मी पापा भी होते हैं जिनके बच्चे नहीं होते हैं, तो वो ऐसे ऑर्फन चाइल्ड को अपना चाइल्ड बना करके रख सकते हैं घर पर, लेकिन इसके लिए उनको कानून के द्वारा इसकी परमिशन लेनी होती है। तो इस तरह के जो ऑर्फन चाइल्ड होते हैं जिनके मम्मी पापा नहीं होते हैं, वो ऑर्फन चाइल्ड सरकार उनको कुछ ऐसे घरों में रखती है जहां उनकी देखभाल की जाती है, उनको उनको ऑर्फनेज कहते हैं, यानी अनाथालय। तो ऑर्फनेज में रहते हैं ऑर्फन चाइल्ड। और ये जो ऐसे मम्मी पापा होते हैं जिनके बच्चे नहीं होते हैं, उनको फोस्टर पेरेंट्स कहते हैं। और ये फोस्टर पेरेंट्स जो होते हैं वो ऐसे अनाथालय में जाकर के, ऑर्फनेज में जाकर के उन बच्चों में से किसी बच्चे को अपने बच्चे की तरह पालने पोसने के लिए घर ला सकते हैं, लेकिन कानून से अनुमति लेकर। फिर उनको लीगली वो उनको करना पड़ता है ये काम, यानी कानूनी रूप से उनको करना पड़ता है। ये सारा रिटर्न में उनको लिख के देना पड़ता है कि अब हम इस बच्चे की जिम्मेदारी हमारी है, इसकी हर जो भी लालन पालन, इसका जो भी स्टडी है, पढ़ाई है, ये सारा हम लोग करेंगे, उसको अपने बच्चे की तरह वो पालते हैं। तो इस तरह के जो पेरेंट्स होते हैं उनको फोस्टर पेरेंट्स कहते हैं। जो अनाथ बच्चे उनको ऑर्फन कहते हैं। अनाथ बच्चों को रहने की जो जगह होती है वो ऑर्फनेज कहलाती है। तो इस तरह से जब किसी बच्चे को पालने के लिए लिया जाता है अपना बच्चा मान करके, उसको एडॉप्शन कहते हैं, यानी गोद लेना कहते हैं। और हमने जो लास्ट पॉइंट पढ़ा था पिछले वीडियो में वो था मदर इन हर चाइल्डहुड। आपकी मदर चाइल्डहुड में यानी उसके खुद के बचपन में कैसा कैसी थी, वो सेम आपकी तरह ही होगी। वो जब छोटी थी तो कैसे खेलती थी, क्या क्या खेल खेलती थी, तो क्या क्या तो अंतर है आपके और आपकी मम्मी के बीच बचपन में। आपका अभी बचपन चल रहा है, आपकी मम्मी भी कभी छोटी थी तो उसका भी बचपन रहा होगा, तो उसके बचपन में और आपके बचपन में क्या तो असमानताएं हैं, यानी डिसिमिलरिटीज हैं, क्या अलग अलग चीजें हैं जो आपकी मम्मी, बहुत सारे खेल ऐसे होंगे जो आपकी मम्मी खेलती थी पर आप आज नहीं खेलते हो, या कई चीजें ऐसी होगी जो आप करते हो लेकिन आपकी मम्मी नहीं करती थी बचपन में, तो वो तो हो जाएगी डिसिमिलरिटीज। और बहुत सारी चीजें समान भी होगी जो आपकी मम्मी भी करती थी आप भी करते हैं, ऐसी चीजें सिमिलरिटीज कहलाती है। तो इसमें यहाँ पर ये जो पॉइंट है कि आपकी मम्मी का जो चाइल्डहुड रहा, आपकी मम्मी का जो बचपन रहा, उसमें क्या सिमिलरिटीज थी आपकी और आपकी मम्मी के बचपन में, क्या तो सिमिलरिटीज थी यानी क्या समानताएं थी, और क्या डिसिमिलरिटीज थी यानी क्या असमान असमानताएं थी। तो आपको मम्मी को पूछना चाहिए, मम्मी के मम्मी से एक दिन पूछना चाहिए आपको कि कैसे वो बचपन में रहती थी, कैसे खेलती थी, उसके आस पड़ोस के बारे में पूछना चाहिए, उनको क्या अच्छा लगता था, क्या नहीं लगता था, उनकी हॉबीज क्या थी। तो इस तरह का ये पॉइंट भी हम पढ़ चुके हैं, इसलिए मैं इसको बहुत ही विस्तार से नहीं बताऊंगा क्योंकि हम लाइन टू लाइन और लेटर टू लेटर पढ़ चुके हैं पिछले वीडियोस में। जिन लोगों ने नहीं पढ़ा है वो पिछला वीडियो अवेलेबल होगा, वो जाकर के पिछला वीडियो देख सकते हैं, तो सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। Dear students, we have to study the next next part of the lesson today. आज हमें नेक्स्ट पार्ट शुरू करना है इस लेसन का। I am starting the next point of the lesson.
लेसन का अगला पॉइंट मैं स्टार्ट कर रहा हूं। लुक ऑन द स्क्रीन, देखिए स्क्रीन पर। I am enlarging the screen so that you can look the screen better, ताकि स्क्रीन को बेटर देख सकें आप। Yes, respecting our traditions and values. Respecting यानी आदर करना, अवर ट्रेडिशंस हमारी परंपराओं का, एंड वैल्यूज और गुणों का, हमारी परंपराओं और गुणों का आदर करना। बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जो परंपरा से आती है, यानी पुराने लोग भी करते थे और धीरे-धीरे हमारे दादाजी भी करते थे, फिर पापा जी भी करते थे, फिर आज भी वो चीजें हमारे घर में चलती है। वो हमारे ट्रेडिशंस कहलाते हैं, परंपराएं कहलाती हैं। और वैल्यूज का मतलब होता है ऐसे कुछ गुण जिनको संस्कार कहते हैं अपन। संस्कार अच्छी बातें, उनको वैल्यूज कहते हैं। तो हमें अपनी वैल्यूज का यानी अपनी, अपने संस्कारों का और ट्रेडिशंस यानी परंपराओं का रेस्पेक्ट करना चाहिए, उनका सम्मान करना चाहिए, आदर करना चाहिए। इन ए फैमिली, एक परिवार में, द ट्रेडिशंस एंड वैल्यूज, परंपराएं और संस्कार, आर पास्ड ऑन, गुजरते हैं, from one generation to another, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में। जनरेशन क्या होती है? जनरेशन मतलब पीढ़ी। जैसे आपके दादाजी की एक पीढ़ी हो गई, वो फर्स्ट जनरेशन थी। आपके फादर दूसरी पीढ़ी में आ गए, वो सेकंड जनरेशन है, आप थर्ड जनरेशन है। तो जनरेशन को हिंदी में पीढ़ी कहते हैं। तो ये जो ट्रेडिशंस होते हैं, जो परंपराएं होती है और जो वैल्यूज यानी संस्कार होते हैं, अच्छी बातें होती है, वो पास्ड ऑन यानी गुजरते हैं from one generation to another, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में वो पास होते हैं, गुजरते हैं। Values are the good habits. Values क्या है, संस्कार क्या होते हैं? आर द गुड हैबिट्स, ये अच्छी आदतें होती है। वैल्यूज का मतलब है अच्छी आदतें, जिनको हम संस्कार भी कहते हैं। Values are the good habits, values हैं अच्छी आदतें। लर्न्ड थ्रू एक्सपीरियंसेज, लर्न्ड यानी जो, जो सीखी जाती है, थ्रू यानी से, एक्सपीरियंसेज यानी अनुभवों से। वैल्यूज वो अच्छी आदतें हैं, वो गुड हैबिट्स हैं जो कि एक्सपीरियंसेज यानी अनुभवों से, लर्न्ड यानी सीखी जाती है। अनुभवों से सीखी गई अच्छी आदतों को वैल्यूज कहते हैं। व्हेन ए वैल्यू, जब कोई अच्छी आदत इज पास्ड ऑन, गुजरती है, from one generation to the next generation, एक जनरेशन से अगली जनरेशन में, यानी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जब कोई वैल्यू पास ऑन होती है, गुजरती है, इट बिकम्स ए ट्रेडिशन, तो ये एक परंपरा बन जाती है, ये एक ट्रेडिशन बन जाती है इन द फैमिली, परिवार में।
हेल्पिंग ईच अदर, एक दूसरे की हेल्प करना, इन ए फैमिली, एक परिवार में, is a very important value. ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण वैल्यू है, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्कार है। वैल्यू का मतलब संस्कार कह सकते हैं, अच्छी आदत भी कह सकते हैं। तो ये एक दूसरे की हेल्प करना फैमिली में, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वैल्यू यानी बहुत ही इंपॉर्टेंट संस्कार है। एज दिस हेल्प्स, क्योंकि, एज यानी क्योंकि, दिस हेल्प्स ये मदद करती है, अस यानी हमारी, टू लिव टुगेदर साथ में रहने में, पीसफुली यानी शांतिपूर्ण तरीके से। पीसफुली, पीस यानी होती है शांति, फुली यानी पूर्ण, शांतिपूर्ण। Peacefully together live, live together peacefully, live यानी रहना, टुगेदर यानी साथ साथ, पीसफुली यानी शांतिपूर्ण तरीके से। तो ये जो एक दूसरे की हेल्प करने की जो वैल्यू है, जो संस्कार है, एक दूसरे से की हेल्प करने का जो संस्कार है, जो अच्छी आदत है, ये हमारी हेल्प करती है साथ साथ शांतिपूर्ण तरीके से रहने में। We should follow the following family values. We should हमें चाहिए, फॉलो यानी अनुसरण करना, हमें फॉलो करना चाहिए, हमें अनुसरण करना चाहिए। द फॉलोइंग फैमिली वैल्यूज, निम्नलिखित परिवार के संस्कारों का, वैल्यूज यानी संस्कार, हमें निम्नलिखित पारिवारिक वैल्यूज का यानी परिवार के संस्कारों को फॉलो करना चाहिए। कौन-कौन सी वो अच्छी आदतें हैं, कौन-कौन से वो संस्कार हैं जो हमें फॉलो करने चाहिए। Number one, we must love, हमें मस्ट यानी चाहिए होता है। We must love and support, हमें प्रेम और सपोर्ट यानी सहयोग करना चाहिए। हमें लव और सपोर्ट करना चाहिए ईच अदर, एक दूसरे का, इन अवर फैमिली, हमारे परिवार में। हमें अपनी फैमिली में ईच अदर यानी एक दूसरे का लव यानी प्रेम और सपोर्ट यानी सहयोग करना चाहिए। ये पहली, पहली वैल्यू है, फैमिली वैल्यू, पहला परिवार का संस्कार होता है ये। Second, we should always help, should यानी भी चाहिए होता है। वी शुड ऑलवेज यानी हमेशा, हेल्प यानी चा-, अ, सहयोग करना, हमें हमेशा हेल्प करनी चाहिए, हमें हमेशा सहायता करनी चाहिए। अवर फैमिली मेंबर्स, हमारे परिवार के मेंबर्स की, हमारे परिवार के सदस्यों की, हु यानी जो की, नीड यानी जरूरत, जरूरत रखते हैं, अवर सपोर्ट जिनको नीड होती है, जिनको जरूरत होती है, अवर सपोर्ट हमारे सहयोग की। परिवार के वो मेंबर्स जिनको हमारे सपोर्ट की नीड होती है, जिनको हमारे सहयोग की नीड यानी जरूरत होती है, उनकी हमेशा हमें हेल्प करनी चाहिए। ये सेकंड अपनी वैल्यू होनी चाहिए, हमारा संस्कार होना चाहिए। Number three, we should share, हमें शेयर करना चाहिए। शेयर यानी बांटना, हमें बांटना चाहिए our work हमारे काम को। हमें अपने काम को बांटना चाहिए, शेयर करना चाहिए विद our family, हमारी फैमिली के साथ। मेंबर्स, फैमिली मेंबर्स, हमारी फैमिली मेंबर्स के साथ हमें अपने वर्क को शेयर करना चाहिए, हमारे काम को बांटना चाहिए। व्हेन यानी जब, it comes ये आता है, टू लुकिंग आफ्टर देखभाल के लिए, and keeping the house clean और कीपिंग यानी रखने के लिए, the house clean यानी घर को साफ। जब घर को साफ करने के बारे में या लुकिंग आफ्टर यानी देखभाल के बारे में जब कोई काम आता है तो हमें अपना काम फैमिली के साथ शेयर करना चाहिए। यानी किसी की देखभाल का काम हो, लुकिंग आफ्टर यानी देखभाल का काम हो या घर को साफ करने का काम हो, हाउस क्लीन का काम हो, हमें अगर इस तरह के कोई काम हो घर के तो उसमें हमें काम को शेयर करना चाहिए, काम को बांटना चाहिए, यानी हम भी उस काम में सहयोग करना चाहिए हमें भी। नेक्स्ट is, अगला है वी शुड लिसन, हमें लिसन यानी सुनना चाहिए, लिसन यानी होता है सुनना। वी शुड लिसन, हमें सुनना चाहिए टू our पेरेंट्स, हमारे माता पिता को। हमें अपने माता पिता को सुनना चाहिए, यानी अपने माता पिता की बात सुननी चाहिए। एंड फैमिली मेंबर्स, और फैमिली मेंबर्स की भी बात सुननी चाहिए। हमें अपने माता पिता की भी बात सुननी चाहिए और फैमिली मेंबर्स की भी बात लिसन करनी चाहिए, यानी सुननी चाहिए। Last is we should always stay, हमें हमेशा स्टे यानी रुकना चाहिए, रहना चाहिए, हमें हमेशा रहना चाहिए इन टच, टच में, टच में यानी संपर्क में, with the family members, family members के साथ। हमें हमेशा फैमिली मेंबर्स के साथ टच में, टच में यानी संपर्क में, स्टे यानी रहना चाहिए। हु यानी जो कि, लिव यानी रहते हैं, एट ए डिस्टेंस दूरी पर, फ्रॉम अस हमारे से। जो लोग हमारे से दूरी पर रहते हैं, डिस्टेंस पे रहते हैं, उनके साथ हमें टच में रहना चाहिए, उनसे संपर्क में रहना चाहिए, उनसे बात करते रहना चाहिए। तो ये कुछ फैमिली की वैल्यूज हैं, कुछ संस्कार हैं, कुछ अच्छी आदतें हैं जो हमें फॉलो करनी चाहिए। यहाँ पर 1 2 3 4 5, 5 यहाँ पर फैमिली वैल्यूज दी गई है, परिवार के संस्कार और अच्छी आदतें दी गई है। टीचर्स नोट, टीचर की मेरे लिए कुछ नोट हैं। Number 1, explain the students, students को एक्सप्लेन करें, समझाएं अबाउट द डिफरेंस, अंतर के बारे में, between extended immediate family. Extended और इमीडिएट फैमिली के अंतर को समझाना है तो मैं आपको बहुत ही सरल शब्दों में बता देता हूं। एक्सटेंडेड फैमिली तो वो होती है जो हमारे पास नहीं रहती, परिवार के वो सदस्य, फैमिली के वो मेंबर्स जो हमारे घर में नहीं रहते, वो कहीं दूर रहते हैं, वो पैटर्नल भी हो सकते हैं यानी पिताजी के संबंधी भी हो सकते हैं, और मैटरनल भी हो सकते हैं यानी मम्मी के संबंधी भी हो सकते हैं। भले ही वो हमारे साथ नहीं रहते लेकिन फिर भी वो हमारी फैमिली के मेंबर्स होते हैं, उनको तो कहते हैं एक्सटेंडेड फैमिली। और इमीडिएट फैमिली वो होती है जो हमारे घर में रहती है, भले ही वो कोई भी है, भले ही वो दूर का रिश्तेदार भी है और हमारे घर में रहता है, तो वो इमीडिएट फैमिली का पार्ट होगा। तो ये डिफरेंस है दोनों में। नेक्स्ट है डिस्कस हाउ एंड व्हेन, चर्चा करें, डिस्कस करें, हाउ यानी कैसे, एंड व्हेन यानी कब, दे मीट यानी मिलते हैं, देयर एक्सटेंडेड फैमिली मेंबर्स, अपने एक्सटेंडेड फैमिली यानी दूर के सदस्यों, दूर के जो प-, परिवार के सदस्य हैं। एक्सटेंडेड का मतलब अब मैंने अभी अभी आपको बताया है, जो लोग हमारी घर में नहीं रहते, दूर के हैं, वो दूर रहते हैं, मम्मी के संबंधी हों चाहे पापा के हों, वो लोग, उन लोगों से आप कैसे मिलते हैं, कब मिलते हैं आप उनसे, तो इस बारे में हमें डिस्कशन करना है क्लास में। तो आप बता सकते हैं कि जब हमारे कोई शादी होती है तो हम लोग अपने एक्सटेंडेड फैमिली से मिलते हैं, या और कोई फैमिली का फंक्शन होता है, परिवार का कोई उत्सव त्योहार होता है तो हम लोग आपस में मिलते हैं, सब लोग इकट्ठे होते हैं होली दीपावली को। तो इस तरह से, अ, टीचर को ये दो बातें करनी थी जो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है। Now in the end of the lesson, lesson के अंत में there are some important points given here, यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं। दीज आर रिमेंबर पॉइंट्स, ये याद रखने लायक पॉइंट है। And these are summary of the this, uh, lesson, इस लेसन की ये समरी है यानी सारांश है इस लेसन का। लेट्स रीड आउट, आइए पढ़ते हैं इनको। ऑल द, ऑल द पीपल, सभी सदस्य, हु लिव जो रहते हैं, विद यू तुम्हारे साथ, वो सभी सदस्य जो आपके साथ रहते हैं, एट योर होम आपके घर पर, are a part of your immediate family, वो आपकी इमीडिएट फैमिली के पार्ट होते हैं। तो मैंने आपको कई बार बता चुका हूं कि जो फैमिली हमारे घर में रहते हैं वो इमीडिएट फैमिली होती है, जो घर में नहीं रहते बाहर दूर रहते हैं वो एक्सटेंडेड फैमिली होती है। तो इमीडिएट फैमिली के पार्ट वो लोग होते हैं जो आपके साथ आपके होम में यानी घर में रहते हैं। Number 2, extended family. Extended family includes यानी एक्सटेंडेड फैमिली इंक्लूड्स यानी शामिल है, एक्सटेंडेड फैमिली में शामिल है ऑल द रिलेटिव्स सभी संबंधी, हु लिव जो रहते हैं, इन अदर सिटीज और कंट्रीज जो दूसरे शहरों और देशों में रहते हैं, ऐसे जो रिलेटिव्स होते हैं जो दूर रहते हैं वो हमारी एक्सटेंडेड फैमिली में इंक्लूड होते हैं, वो हमारी एक्सटेंडेड फैमिली में शामिल होते हैं। नंबर 3, द फैमिली स्ट्रक्चर, जो परिवार की संरचना है, जो स्ट्रक्चर है, चेंजेज यानी बदलती है। When a baby is born, जब कोई बच्चा जन्म लेता है, और any member of the family या फैमिली का कोई मेंबर गेट्स मैरिड, शादी होती है। जब परिवार के किसी सदस्य की शादी होती है तब भी हमारी फैमिली का स्ट्रक्चर चेंज होता है, या कोई बेबी बॉर्न होता है, जब बच्चा जन्म लेता है तो भी फैमिली की स्ट्रक्चर चेंज होती है। Next, if child adopted by someone, एक बच्चा गोद लिया जाता है बाय समवन यानी किसी के द्वारा, is called an adopted child, उसको एडॉप्टेड चाइल्ड कहते हैं। जब किसी बच्चे को एडॉप्ट किया जाता है, गोद लिया जाता है, तो उसको एडॉप्टेड चाइल्ड कहते हैं। नेक्स्ट, द पेरेंट्स, माता पिता, हु एडॉप्ट ए चाइल्ड, जो किसी चाइल्ड को एडॉप्ट करते हैं, जो किसी बच्चे को गोद लेते हैं, आर कॉल्ड फोस्टर पेरेंट्स, उनको फोस्टर पेरेंट्स कहा जाता है। And last point is we must love and support, हमें प्रेम और सहयोग करना चाहिए ईच अदर, एक दूसरे का, इन our family, हमारे फैमिली में। Dear students, we have completed the lesson, हमने लेसन को कंप्लीट कर लिया है। And now we have to do the question answers, और अब हमें क्वेश्चन आंसर्स करने हैं। एज you know, जैसा कि आप जानते हैं, you have to apply a new notebook, आपको नई नोटबुक आपको अप्लाई करनी है। It is a new notebook, ये नई नोटबुक है। इस तरह की नोटबुक आपको फोर लाइन वाली इसमें अप्लाई करनी है। और उसके बाद में आपको लेसन का नेम सबसे पहले लिखना है। As you know it is the name of the lesson, यहाँ पर ये नेम है लेसन का, ये आपको सबसे पहले लिखना है। तो उसके लिए आप यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करेंगे सबसे पहले, और ये आप रूलर से करना चाहिए, आपको स्केल से करना चाहिए, अदरवाइज इस तरह से कोई नोटबुक भी हो सकती है, लेकिन उसमें आपको बहुत ही, अ, केयर, केयरफुलनेस रखनी पड़ेगी, सावधानी रखनी पड़ेगी। एक स्ट्रेट लाइन, लंबी लाइन आपको ड्रॉ करनी है इसमें with a pencil. I am doing, I am using the pen here, मैं यहाँ पर पेन यूज कर रहा हूँ, but you have to use the pencil, आपको पेंसिल यूज करनी है। इस तरह से एक लंबी लाइन और स्ट्रेट लाइन, एक सीधी लाइन आपको ड्रॉ करनी है। I have draw, drawn the line, मैंने लाइन ड्रॉ कर दी है लेसन के नेम के लिए। और उस यहाँ पर राइट कॉर्नर में आपको एक और लाइन ड्रॉ करनी है जो कि नंबर के लिए होगी लेसन के। You have to draw two lines, आपको इस तरह से दो लाइनें ड्रॉ करनी है। First from, first for number of the lesson, पहली जो लाइन है वो नंबर ऑफ द लेसन के लिए है, and the second line is for name of the lesson, और दूसरी जो लाइन है वो नेम के लिए है। You have to write the lesson's number on the first line, आपको लेसन का नंबर लिखना है फर्स्ट लाइन पर, लाइक दिस, इस तरह से, L E double S O N, lesson dash one.
It is the number of the lesson and now you have to write the name of the lesson, Our Extended Family. O U R our, extended E X T E N D E D extended, and family F A M I L Y. Every letter is touched with the line. हर जो लाइन, जो लेटर है वो लाइन पर टिका हुआ होना चाहिए, ध्यान रखें। जैसे मैंने लिखा है, हर लेटर लाइन पर टच होना चाहिए, कोई भी लाइन से नीचे नहीं आना चाहिए, और टू वर्ड्स के बीच में स्पेस होना चाहिए, दूर दूर लिखना है इनको और कर्सिव में लिखना है। You have to write the lesson's name and number like this. इस तरह से आपको लेसन का नंबर और नेम लिखना है, लेकिन ध्यान रहे लाइन आपकी एकदम स्ट्रेट हो, ऐसे तिरछी नहीं चली जाए, स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए, सीधी होनी चाहिए। Draw the line with the help of a ruler. एक रूलर यानी स्केल की हेल्प से ही लाइन बनाएं, हाथ से नहीं बनाएं, टेढ़ी मेढ़ी जाएगी हाथ से, तो स्केल की हेल्प से बनाएं। ये वाली लाइन भी स्केल से बनाएं और इस तरह से बहुत ही सुंदर, अ, लेटर्स बनाते हुए, हैंडराइटिंग को बहुत ही एक्सीलेंट रखते हुए आपको ये काम करना है। We have wrote the lesson's name and number. हमने, हम लिख चुके हैं लेसन का नंबर और इसका name. Now we have to do the lesson, the question answer, और अब हमें क्वेश्चन आंसर करने हैं। Dear students, we have fixed to not teach you in the notebooks. हम लोगों ने ये स्कूल में तय किया है कि हम केवल फर्स्ट और सेकंड क्लास के बच्चों को ही नोटबुक में करके बताएंगे, बाकी जो थर्ड और फोर्थ के बच्चे हैं वो खुद अपनी नोटबुक में करेंगे क्वेश्चन आंसर्स को। I will, uh, teach you the question answer by filling in the book. मैं बुक में फिल करके आपको क्वेश्चन आंसर बताऊंगा। आपको ये काम नोटबुक में करना है, लेकिन मैं एक क्वेश्चन आपको राइट करके बताना चाहता हूं। सबसे पहले आपको ये रेड वाली लाइन आपको नोट डाउन करनी है, क्वेश्चन नंबर ए। तो आपको ये, ये जो लेफ्ट अपना मार्जिन होता है, ये लेफ्ट मार्जिन है, इसमें आपको ये क्वेश्चन नंबर ए राइट करना है। Then you have to write the red line, tick the correct answer. Tick, T I C K, tick, and bracket and tick mark, tick the Correct answer, C O R R E C T, correct, and answer, A N S W E R, answer and colon. You have to write this line. आपको ये जो लाइन है रेड वाली वो इस तरह से लिखनी है जैसे मैं लिख चुका हूं यहां पर, और इस तरह से लेसन का नेम और नंबर लगाने के बाद में then you have to write the question. उसके बाद क्वेश्चन राइट करना है। Question number 1, you have to note down the number of question in left margin. Then write the question, a small family is, a small family is, a small family is also called a, A L S O also, C A L L E D called. अब जैसे एक वर्ड बच गया, केवल ए बचा है, लेकिन इसको जबरदस्ती यहां ठूंसना नहीं चाहिए। You have to write, you should write the last letter और word in the next line. अगली लाइन में आपको लिखना चाहिए। And then write a dash here, एक डैश लिख दीजिए। Then you have to write the three options. अब यहां पर तीन ऑप्शन दिए गए हैं, आपको ऑप्शंस लिखने हैं। ए इज न्यूक्लियर फैमिली। ये जो ऑप्शन वाले ए बी सी डी हैं ये आपको अंदर नहीं लिखने हैं। And make the bracket in upper three lines. ध्यान रहे जो ब्रैकेट है वो अपर थ्री लाइंस में बनाया जाए। Option number A, nuclear family, nuclear family, F A M I L Y. Then make a box for it, इसके लिए एक बॉक्स बना दीजिए। Then write the the option B, उसके बाद ऑप्शन बी लिखिए। Joint family, use small letters, सारे लेटर्स स्मॉल लिखने हैं। J O I N T joint family, F A M I L Y family. Make a box for it, इसके लिए एक बॉक्स बना दीजिए। Then write the option C, उसके बाद ऑप्शन सी लिखिए। Extended family, E X T E, ये लेसन का नेम भी वही है, extended, E X T E N D E D, E X T E N D E D, extended and family, F A M I L Y. And then make a box for it, इसके लिए बॉक्स बना दीजिए।
Now we have to make a tick mark for the right option. अब हमें राइट ऑप्शन के लिए टिक मार्क करना है। तो क्वेश्चन क्या है? A small family is also called a, एक छोटी फैमिली इज यानी है, आल्सो यानी भी, कॉल्ड यानी कही जाती है, ए यानी एक, एक छोटी फैमिली ये भी कही जाती है। इन तीनों में से छोटी फैमिली को और क्या कहते हैं? न्यूक्लियर फैमिली कहते हैं छोटी फैमिली को, या जॉइंट फैमिली कहते हैं, या एक्सटेंडेड फैमिली कहते हैं। तो हमने लेसन पढ़ा है तो हम जानते हैं कि जो स्मॉल फैमिली है उसको न्यूक्लियर फैमिली कहा जाता है। तो हमें इसमें टिक मार्क करना है इस बॉक्स में। You have to do the question like this, इस तरह से आपको क्वेश्चन करना है। Then you have to write the question number 2 by leaving a blank line between two question answers. दो क्वेश्चन आंसर्स के बीच में आपको एक ब्लैंक लाइन लीव करनी है। Then you have to put the second question answer here, और उसके बाद आपको वन लाइन ब्लैंक छोड़ के सेकंड क्वेश्चन लिखना है number, and you have to write the second question. और अब मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने एक पैटर्न बता दिया है आपको। And you are the student of class fourth, और आप फोर्थ क्लास के स्टूडेंट्स हैं और आप जानते हैं कि कैसे क्वेश्चन आंसर करने हैं। मैंने इतना भी केवल आपको इसलिए बताया है कि जो, जो वीक स्टूडेंट्स हैं वो कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, तो मैंने उनको याद दिलाया है कि इस तरह के से क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन, अ, लेसन का नेम, लेसन का नंबर, और इस तरह से स्टार्टिंग करनी है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन आपको राइट आउट करना है। ए चाइल्ड, एक बच्चा, हु लॉसेज, जो खो चुका है, खो, खो देता है, हिज और हर पेरेंट, उसके पेरेंट को, is called, उसको कहते हैं। तो इसमें हमने फर्स्ट में यहाँ पर टिक मार्क कर दिया है। ये सब नोटवर्क आपको होमवर्क में करना है। लेसन का नंबर, लेसन का नेम, उसके बाद यहाँ से स्टार्ट करना है आपको। You can look the, uh, you can look the text, आपको टेक्स्ट दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पर, आप वहां से उतार सकते हैं। Books are also available on the shop, books भी अवेलेबल है शॉप पर, वहां से भी आप ले सकते हैं। Otherwise you can, uh, do the written work from the screen, screen से भी आप रिटन वर्क कर सकते हैं। The second question is, second question है, ए चाइल्ड, एक बच्चा, हु लॉसेस, जो खो देता है, हिज और हर पेरेंट, अपने पेरेंट को, अपने माता पिता को, is called, उसको कहते हैं। ऐसा बच्चा जो अपने माता पिता को खो देता है उसको क्या कहते हैं? ऑर्फन कहते हैं, फोस्टर कहते हैं या अडॉप्टेड कहते हैं। तो ऐसे बच्चे को ऑर्फन यानी अनाथ कहते हैं। We have to make a tick mark in the first box. First box में आपको टिक मार्क करना है।
और ये क्वेश्चन आंसर कंप्लीट होने के बाद फिर से लाइन छोड़नी है। हर एक क्वेश्चन आंसर के बाद लाइन आपको ब्लैंक लीव करनी है और ऑप्शंस को इस तरह से लिखना है आपको। फर्स्ट लाइन में फर्स्ट ऑप्शन, सेकंड लाइन में सेकंड ऑप्शन, थर्ड लाइन में third option. Then it is the third less third question, third question आपको करना है। योर अंकल एंड आंट्स, आपके जो अंकल और आंट्स यानी चाचा और चाचियां हैं, living in other another city, जो कि दूसरी सिटी में रहते हैं, आर पार्ट ऑफ योर, वो आपके किसके पार्ट हैं, कौन सी फैमिली के पार्ट हैं। तो हम लोग पढ़ चुके हैं कि जो लोग दूसरी सिटी में रहते हैं, जो हमारे घर में नहीं रहते हैं, वो कौन सी फैमिली के पार्ट होते हैं, वो एक्सटेंडेड फैमिली के पार्ट होते हैं। हम लोग पढ़ चुके हैं लेसन में। So you have to make a tick mark on the B, extended family. जो लोग हमारे साथ नहीं रहते, जो अदर दूसरी सिटी में रहते हैं, वो एक्सटेंडेड फैमिली के पार्ट होते हैं। Now you have to leave a blank line again. Again आपको एक ब्लैंक लाइन छोड़नी है और उसी तरह से ये भी करना है जिस तरह से मैंने बताया आपको। Now the question number 4, people who adopt, people यानी लोग, हु यानी जो कि, अडॉप्ट यानी गोद लेते हैं, लोग जो गोद लेते हैं, अडॉप्ट करते हैं ए चाइल्ड, एक बच्चे को, आर कॉल्ड, वो आर कॉल्ड हिज, वो कहलाता है, आर कॉल्ड हिज, वो लोग उसके क्या कहलाते हैं। जो लोग किसी बच्चे को अडॉप्ट करते हैं वो बच्चे के क्या कहलाते हैं, तो बच्चे के वो कहलाते हैं रियल पेरेंट्स कहलाते हैं, असली माँ बाप, फोस्टर पेरेंट्स या एडिशनल पेरेंट्स। तो हम लेसन में पढ़ चुके हैं वो लोग फोस्टर पेरेंट्स कहलाते हैं उस बच्चे के, जो किसी को अडॉप्ट करते हैं तो वो उस बच्चे के फोस्टर पेरेंट्स होते हैं। Dear students, you have to do these 4 questions in your notebooks. आपको ये 4 क्वेश्चंस आपकी नोटबुक में करनी है। Do the written work in a excellent handwriting, बहुत ही सुंदर हैंड राइटिंग में आप ये वर्क करें। And mention the lessons number and name also, और लेसन का नंबर और नेम भी मेंशन करें। And you can show your notebooks on the Saturday between 8 to 10 A M, 8 से सुबह 10 बजे तक सैटरडे को आप अपनी नोटबुक भेज सकते हैं। Do the written work in very good handwriting and try to learn them also, और जो भी आपके क्वेश्चन आंसर आपकी नोटबुक में होते जा रहे हैं उनको लर्न करने की भी कोशिश करते जाएं, याद भी करते जाएं। Okay dear students, see you and bye.